एक बार एक नगर में सिद्धांत नाम का एक ब्राह्मण रहता था, जिसके पास संपत्ति के रूप में केवल उसका अपना खेत ही था। एक बार की बात है कि वह अपने खेत में लेटा हुआ था। तभी उसने देखा कि उसके आसपास एक सांप है। जैसे ही उसने उस सांप को देखा, वह उसकी पूजा अर्चना करने लगा। साथ ही उससे कहने लगा कि आप ही मेरे कर्ता धर्ता हो, लेकिन आज तक मैं आपको पहचान नहीं पाया। लेकिन अब जब आप मुझे मिल गए हो तो अब मैं आपकी ही पूजा करूंगा। फिर वह ब्राह्मण प्रतिदिन उस सांप की पूजा करने लगा। साथ ही वह सांप के लिए दूध भी रखने लगा। अगले दिन जब उसने दूध के बर्तन की ओर देखा तो उसने दूध के बर्तन में सोने की मुद्रा पाई। फिर अगले दिन भी उसने सांप की पूजा की और फिर उसके लिए दूध रखा तो फिर उसे एक सोने की मुद्रा मिली। फिर ऐसा प्रतिदिन होने लगा। एक बार ब्राह्मण को अपने गांव से कहीं बाहर जाना था। ऐसे में उसने अपने बेटे से कहा कि वह उसके पीछे सांप के पास दूध से भरा हुआ एक बर्तन रख दिया करे। बेटे ने अपने पिताजी के कहे अनुसार ठीक वैसा ही किया और उसने सांप के लिए प्रतिदिन एक बर्तन में दूध रखना शुरू कर दिया। अगले दिन ब्राह्मण के बेटे को भी वहां पर एक सोने की मुद्रा रखी हुई मिली, जिसे देखकर ब्राह्मण के पुत्र के मन में लालच आ गया। उसने सोचा कि लगता है सांप के बिल के अंदर स्वर्ण की मुद्राओं का भंडार है। जैसे ही उसके मन में यह विचार आया, उसने सोचा कि क्यों ना सांप को मारकर उसके बिल से सारी स्वर्ण मुद्राएं ले ली जाए। लेकिन उसे यह भय था कि कहीं सांप उसको डस ना ले। इसके लिए जब सांप दूध पीने के लिए बिल से बाहर निकला तो उसने उसके सिर पर लाठी से प्रहार कर दिया। ऐसे में सांप को तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन सांप के काटने से ब्राह्मण का बेटा तुरंत ही मर गया। ये कहानी हमें ये सीख देती है कि मनुष्य को कभी लालच नहीं करनी चाहिए, अन्यथा उसका परिणाम बहुत बुरा होता है।